Dear students, welcome back. एक बार फिर से जो असिस्टेंट Professor या DUET जो बहुत अभी करीब है और मेरा फोकस बेसिकली DUET पे है, यदि वो आप तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और सभी स्टूडेंट का जो भी सेट या असिस्टेंट Professor, PGT इन सब की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत उपयोगी होगा। लेकिन जैसा मैंने कहा कि बहुत नज़दीक है DUET और मेरे बहुत सारे स्टूडेंट इसको टेकअप कर रहे हैं, उनके उनके ध्यान में रखते हुए मैंने इस वीडियो को बनाया है। सो let us begin. और ये यूजफुल UGC-NET के लिए भी होगा और जैसा मैंने कहा सभी ये उड़ीसा असिस्टेंट Professor का है, जिन्होंने भी मुझे ये भेजा है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। और ये 2021 का पेपर है और हम लोग देखेंगे कि इस पेपर से कैसे हम मैक्सिमम बेनिफिट निकाल सकते हैं जिससे कि हम डिफरेंट कॉम्पिटिटिव एग्जाम में जो क्वेश्चन आते हैं उसको क्रैक कर सके। एम ये है, ये नहीं कि जो पूछा गया बस उसका आंसर जानना, वो एम कभी हम लोगों के वीडियो का नहीं रहता है। सो let us begin. ये तो अब आप सुन सुन के बोर हो गए होंगे। ये है last minute prep guide DUET का। अभी भी आप में से बहुत लोगों ने यदि नहीं लिया है, जैसा मुझे लगता है आपके मेल से पता नहीं है, मैंने इस पे वीडियो भी बनाया है। ये लिंक है, आप amazon.in में केवल Pol Science HELP लिख सकते हैं, उससे भी आपको ये बुक मिल जाएगी। किंडल ऐप पे आप पढ़ सकते हैं। ये प्रिंट रिप्लिका है जो कि पीडीएफ वर्जन है। और मेरा मतलब ऐसा मानना है, जितना मैं समझ पाया हूं, कि इससे अच्छा रिसोर्स लास्ट मोमेंट में रिवीजन के लिए नहीं हो सकता। ये आपको हेल्प कर सकता है, बिल्कुल नॉमिनल कॉस्ट पे, चॉकलेट के कॉस्ट पे लाइक अवेलेबल है, इसको ले लीजिए। अब आइए क्वेश्चन आंसर का करते हैं दौर शुरू। लेकिन जैसा मैं हर वीडियो के पहले करता हूं, कुछ कॉमन बातें। एक की इसमें आप देखेंगे तो बहुत सारे तरह के क्वेश्चन का मिक्स है। कुछ क्वेश्चन बिल्कुल ऐसे हैं जो कि DUET में पूछे जाने लायक हैं, पूछे जाते हैं, हर PGET में पूछे जाते हैं, UGC-NET में भी पूछे जाते हैं। कुछ क्वेश्चन थोड़े अरबिट उटपटांग हैं जो रहने भी चाहिए, और कुछ क्वेश्चन उड़ीसा स्पेसिफिक हैं जिनका मैंने नहीं रिसर्च किया। आप वो सर्च कर लीजिएगा, वो आपको जरूरत नहीं पड़ेगी जनरली अदर स्टूडेंट को। उड़ीसा के जो स्टूडेंट है आप चाहे तो नेट पे रिसर्च कर लीजिए, ईजी होगा। दूसरी यह है कि इसमें कुछ क्वेश्चन के लैंग्वेज वेग हैं, कुछ के ऑप्शंस बिल्कुल ऑब्सक्यूर हैं, ऐसे जो चैलेंज किए जाने चाहिए अदर, तो मैंने उसको क्वेश्चन मार्क छोड़ दिया, आपके लिए मैंने छोड़ दिया रिसर्च, अदरवाइज मैं उतना टाइम इस पर नहीं दे सकता क्योंकि उसका कोई मीनिंग नहीं है। कुछ क्वेश्चन ऐसे ही हैं, आप देखेंगे। सो let us begin. लेकिन बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन हैं 60-70 जो हमें बहुत सारे नॉलेज दे के जाएंगे और उससे हमें बहुत फायदा होगा। चलिए पहला देखिए, who said political science begins and ends with the state. ये पहला ही क्वेश्चन जो है आपको हेल्प कर सकता है। वैसे ये सुनने में बहुत अर्बिट लगता है कि ये किसने कहा है, और अर्बिट है भी, लेकिन एक बार भी आप जान जाएंगे political science begins and ends with state का मतलब यह है कि सब कुछ कंसर्निंग स्टेट Political Science है, जो कि बहुत समय तक पॉलिटिक्स का यही मायने समझा जाता था, आज ये नहीं है।
स्टेट के बियॉन्ड भी जो है बहुत सारी चीजों का अध्ययन जो है POLITICAL SCIENCE है। लेकिन ये कहने वाले जे डब्ल्यू गार्नर थे, यूएसए के पेंसिल्वेनिया में ये प्रोफेसर थे, इन्होंने काफी पॉलिटिक्स पे लिखा है, इंडियन पॉलिटिक्स पे भी लिखा है। तो गार्नर का नाम एक बार इससे याद कर लीजिए, अर्बिट भले है लेकिन आपको हेल्प कर सकता है, पूछा जा सकता है, इस तरह क्वेश्चन को मिक्स किया जाता है। Who said authority is federal, ये भी उतना ही सुनने में अर्बिट लगता है, लेकिन ये तीन चार बार पूछा जा चुका है। अथॉरिटी इज फेडरल, ये लास्की का कहना था, इसलिए उनका कहना था कि फेडरलिज्म एक नेचुरल सोशल अरेंजमेंट है, क्योंकि कोई भी अथॉरिटी जो है उसको डेलीगेट करना होता है, डेलीगेट करना होता है, तो अथॉरिटी जो है कभी ऐसा सेंट्रलाइज किसी भी समाज में नहीं होता, वो नीचे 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 फ्लो करता है। तो यदि अथॉरिटी फेडरल है तो समाज भी फेडरल होना चाहिए, व्यवस्था भी फेडरल होना चाहिए। हेरोल्ड लास्की, लास्की को हम लोग कई कारणों से जानते हैं। एक तो उनके इस बुक के चलते जानते हैं, ग्रामर ऑफ पॉलिटिक्स। दूसरा वो एक प्लूरलिस्ट थिंकर थे, प्लूरा, प्लूरलिज्म, इसके चलते भी हम उनको जानते हैं रॉबर्ट डहल के साथ। इसके अलावा लास्की को हम उनके राइट्स के डेफिनेशन के लिए जानते हैं, लास्की को एक लेफ्ट ओरिएंटेड विजन के लिए जानते हैं, एक तरह का लिबरल सोशलिस्ट आप कह सकते हैं उनको। Who said political violence most often occurs in situation where government have lost their legitimacy? ये क्वेश्चन पहला है जो मैं क्वेश्चन मार्क कर रहा हूं। मैंने जितना नेट पे सर्च किया इस तरह का मिला नहीं, लेकिन मुझे लगता है कि यहाँ किसी ने टिक मारा है स्टूडेंट ने, हाना आर्डेंट, जिन्होंने कि काफी ज्यादा पॉलिटिकल वायलेंस, टेरर, इन सब पे स्टडी किया था, टोटलिटेरियनिज्म इन सब पे, तो उनका ये कथन हो सकता है। वैसे आपको यहाँ मैं बताना चाहता हूँ कि हैबरमास, जिनका यहाँ जिक्र नहीं है, हैबरमास ने लेजिटिमेसी और लेजिटिमेसी क्राइसिस पे काफी काम किया। वैसे ये ऑप्शन है नहीं, तो आना आर्डेंट हो सकता है, मैं क्वेश्चन मार्क कर रहा हूं, आप थोड़ा रिसर्च कर लीजिए। Examine the statement and identify the correct one. अब ये क्वेश्चन को चलिए एक बार, तीन स्टेटमेंट है, यहां ऑप्शन से आइए, या तो एक सही है या दो सही है। अब देखिए हम लोग सेकंड पे चलते हैं, फर्स्ट को देखिए, the institutional approach emphasised upon future of human society, इसका तो कोई मीनिंग ही नहीं बनता, तो उसको चलिए अभी छोड़ दीजिए। The philosophical approach was speculative abstract, ये बहुत स्टैंडर्ड एक इंफॉर्मेशन देता है जो सब आप लोग जानते हैं कि फिलोसॉफिकल नॉर्मेटिव अप्रोच थोड़ा स्पेकुलेटिव एंड एब्स्ट्रैक्ट था, तो ये सही है। इसका मतलब टू जिसमें नहीं है वो गलत हो गया, तो टू है, थ्री गलत हो गया, केवल यदि हो तो टू है। अब ये दो में देखिए क्या थ्री क्या है, Behavioural approach was a response of poor achievement of conventional political science. Of course यह सही है, इसको एक बार और पढ़ लीजिए। बिहेवियरल अप्रोच यही तो था, जब कन्वेंशनल से लोगों को लगा कि वो सॉल्व नहीं कर पा रहा है तो बिहेवियरल अप्रोच लेकर के आए, तो टू एंड थ्री इसका जो है सही होगा। तो आप ऑप्शन से चलिए, जहां भी कंफ्यूजिंग क्वेश्चन हो पहले ऑप्शन को पढ़िए और फिर आगे बढ़िए। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, from among the pairs of author, इसमें से कौन गलत है? डॉर्किन ने जो है टॉकिंग राइट्स सीरियसली ये लिखा है, याद कर लीजिए। ये लक इगैलिटेरियन थे, अभी आपने देखा सीयूईटी पीजी में तीन तीन क्वेश्चन डॉर्किन ने पूछा था, इनका इक्वलिटी ऑफ रिसोर्सेज याद कर लीजिए।
और लक एगैलिटेरियनिज्म तो आप याद कर ही सकते हैं। सॉवरेन वर्चू इनका जो बुक है वो भी याद कर लीजिए। चार्ल्स मरियम जो कि जो कि एक तरह से फादर कहे जाते हैं बिहेवियरल रिवॉल्यूशन के कंपैरेटिव पॉलिटिक्स में, उन्होंने न्यू एस्पेक्ट ऑफ पॉलिटिक्स लिखा है 1925 में, सही है। हाना आरेंट ने ह्यूमन कंडीशन लिखा है। तो एक ही जो है वो ऑड वन आउट बच जाता है, फ्रेडरिक का an introduction to political theory. Which one below is not concern of post behavioralism. Again ये दूसरा क्वेश्चन मार्क मैं कर रहा हूं क्योंकि इसमें से कुछ मुझे नहीं समझ में आया, इसमें से एक से अधिक भी सही लगते हैं। यहाँ देखिए सेवन क्रीडो जो पोस्ट बिहेवियरलिज्म का है जो ईस्टर्न ने दिया है वो मैंने यहाँ दे दिया, आप यहाँ देख सकते हैं। उसमें इन्वॉल्वमेंट इन पॉलिटिकल एक्टिविटी यदि ये इससे लिया इन्होंने political scientist and actor of society तो हो सकता है, यस। फ्रीडम एंड इक्वलिटी इसमें कहीं आता नहीं है, I don't know. Issue of justice भी नहीं आती, वैल्यूज बिल्कुल आती हैं। तो नॉट यदि ये कहता है तो वैल्यू छोड़ के तो ये दोनों ही मुझे लगता है। अब एक इसमें कौन सा है आप चेक कर लीजिए, ये सब वेग क्वेश्चन है, चैलेंज भी किए जा सकते हैं। हो सकता है इन्होंने कंसर्न कह सकते हैं तो वैल्यू होता है। Identify the radical feminist from the list, तो इसमें से जो रेडिकल फेमिनिस्ट है ये पहला ही एंड्रिया डॉर्किन है। यदि और कोई नहीं हो तो तभी क्वेश्चन इनवैलिड हो जाएगा। मैंने एक ही सर्च किया और वो यहाँ पे आप देख सकते हैं एंड्रिया रीटा डॉर्किन, ये जो है मतलब एक रेडिकल फेमिनिस्ट मानी जाती है जिन्होंने पोर्नोग्राफी में कैसे जो है वुमेन को डिपिक्ट किया था, उससे उनको कैसे हार्म होता है, इस पे उन्होंने काफी रिसर्च किया था। रेडिकल फेमिनिस्ट, रेडिकल फेमिनिस्ट आपको बता दें कि Simone de Beauvoir and Kate Millett Millett ये सब जो जो सेकेंड वेव जिसको आप कह सकते हैं, जिसमें कि एक तरह का वुमेन और जेंडर और सेक्स के बीच का जो डिवीजन है और पैट्रियार्की और कैसे इन दोनों से एक जेंडर को गढ़ा जाता है और वुमेन को नीचे रखा जाता है, इन सब पे रेडिकलाइज किया था। जो फर्स्ट वेव है वो तो सिंपल लिबरल फेमिनिज्म को कह सकते हैं, जिसमें ये था कि भाई ठीक है हम जो है व्यवस्था मानते हैं लेकिन हमें इक्वलिटी दे दो मैन के बराबर पब्लिक स्पेसेस में, एम्प्लॉयमेंट में, जॉब में, another. Who is known as the, तो ये हो गया, who is known as the intellectual godfather of behavioralism, ये I will go with Charles Merriam. Net पे जो है कई जगह, एक दो जगह डेविड ईस्टन भी है, लेकिन ज्यादा जगह चार्ल्स मेरियम है और मैं इसी को मानता हूं जो जो जनरली कहा जाता है, तो ठीक है। और यहाँ पे बिकमिंग द थर्ड वेव मैंने दिया है रेबिका वॉकर, इनका ये बुक जरूर याद कर लीजिए, बिकमिंग द थर्ड वेव। इसी से थर्ड वेव की 1995 के आसपास, मतलब मिड नाइनटीन में शुरुआत होती है। The concept of justice according to Greek was of course moral. आप देखिए लीगल, सोशल, पॉलिटिकल ये सब के बजाय ये इथिकल मोरल कॉन्सेप्ट था जस्टिस। आप प्लेटो का याद कीजिए जस्टिस क्या होता है, जिसको जो ड्यूटी गया दिया गया वो सर झुका करके अपने आत्मा के प्यूरिटी से वो व्यक्ति अपने क्लास के अनुसार जो है, चाहे वो प्रोड्यूसर है, फिलोसफर किंग है, सोल्जर है, उस क्लास के अनुसार अपना बेस्ट काम करे जो भगवान ने उसको एप्टीट्यूड दिया है। आप देखें एरिस्टोटल का भी जो डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस है, उन सब मोरल मोरलिटी पे बेस्ड है।
According to whom democracy is a form of government where everyone has a share. अब ये फेमस वाक्य जो है ये जॉन, प्रोफेसर जॉन सीली कहते हैं, वही जॉन सीली जो कहते हैं कि डेमोक्रे-, liberty is opposite to over government, ये भी आगे आपको मिलेगा। वो जो एक अरबिक टाइप की सेंटेंस बोलते हैं लेकिन बहुत गूढ़ मीनिंग वाले, उसी तरह की बात ये भी है। और जॉन सीली का याद कर लीजिए, जॉन सीली दो जगह आपको दिखेंगे इस क्वेश्चन में। A right is a claim recognized by society and enforced by the state. ये बोसानकोट कहते हैं। बोसानकोट जो है टी एच ग्रीन के शिष्य थे, बोसानकोट एंड बाकर। ये बहुत फेमस है जो मैंने अपने गाइड में भी हर जगह दिया है। ग्लोबलाइजेशन किसने क्वाइन किया, ये तो आप मेरे अब हर गाइड में आपको मिलेगा। थियोडोर लेविट ने फर्स्ट टाइम इसको क्वाइन किया था। Removing barriers restrictions laid by government is called liberalisation. यही तो है लिबरलाइजेशन का मायने, investment, free trade, favourite trade थोड़ी ही है। Liberty was opposite of over government, यही मैं सेंटेंस याद करने की कोशिश कर रहा था। प्रोफेसर जॉन सीली, इसमें जॉन भी लगा सकते हैं। अब ये सब अरबिक नहीं रह गया है, यदि आप मेरे साथ बने हुए तो आपको ये सब क्वेश्चन जो है जनरल लगेगा क्योंकि कई बार पूछा गया है। Who below advocated positivism? Positivism के फादर जो है अगस्ट कॉम्टे माने जाते हैं, ऑगस्ट कॉम्टे, और ये सोस्य, जो सोशियोलॉजी है उसके भी फादर माने जाते हैं अगस्ट कॉम्टे। पॉजिटिविज्म क्या है? मतलब जो आपको सेंस ऑर्गन है उससे जो आप एक्सपीरियंस लेते हैं, लर्निंग लेते हैं, वही ट्रू होती है। नॉलेज जो आप सेंस ऑर्गन से लेते हैं, या कोई लॉजिकली यदि कोई सेंटेंस ट्रू है, जैसे कि टू प्लस टू फोर होता है तो वो ट्रू है, उसको लॉजिकल पॉजिटिविज्म भी कहते हैं। तो पॉजिटिविज्म मतलब एक तरह का इंपेरिसिज्म, मतलब जो आप छू सकते हैं, देख सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं, उसी को केवल ट्रू मानना, उसी नॉलेज को ट्रू मानना। कोई ट्रांसडेंटल, रैशनल, कोई ज्ञान चक्षु खुल गया जो प्लेटो बोलते हैं अदर वर्ल्डली, वो सबको नकार देना, ये पॉजिटिविज्म है। रैशनलिज्म एंड इंपेरिसिज्म जो है किस एरा की बात है? ये एंशिएंट तो होगा नहीं, मेडिवल होगा नहीं, कंटेम्प्रेरी एरा में तो अभी पोस्ट मॉडर्निज्म और बहुत सारे पोस्ट ट्रूथ हैं, लेकिन ये मॉडर्न एरा की बात कही जा सकती है। Empiricism, positivism, rationalism, reason based and all, enlightenment याद कीजिए। Origin of the concept of distributive justice जो है वो एरिस्टोटल से निकलती है। Statement it is better to be vague than irrelevant, ये भी अब आपको याद होना चाहिए। It is better to be vague than irrelevant, ये पोस्ट बिहेवियरलिज्म को दर्शाती है। मतलब कि हम वेग होना पसंद करेंगे लेकिन इररिलेवेंट फैक्चुअल नहीं होंगे। मतलब केवल फैक्ट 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 को जुटा लिया और उसका कोई रिलेवेंसी नहीं है, मतलब फैक्ट वैल्यू सिंथेसिस नहीं है। तो ये पोस्ट बिहेवियरलिज्म का ये क्रेडो है, it is better to be vague than irrelevant, post behavioralism याद कर लीजिए। Name of the author wage labour capital, बहुत फेमस बुक है मार्क्स की। सोशियोलॉजिकल इमेजिनेशन मैंने दो तीन बार आपको बता दिया है, DUET में पूछा भी गया है। ये C Wright Mill, same C Wright Mill जिन्होंने पावर इलीट का कॉन्सेप्ट दिया, इलीट थ्योरी थिंकर अमेरिका के, उन्होंने ये लिखा था, सोशियोलॉजिकल इमेजिनेशन बुक लिखा था। इस बुक में बेसिकली वो एक इंडिविजुअल का सोशल स्ट्रक्चर से क्या नाता है। हम एक समाज में रहते हैं, हमारा एक इमीडिएट जो है एक सोसाइटी होता है, किसी आर डब्ल्यू ए में रहें, कोई मोहल्ले में रहें, लेकिन वो खुद जो सोसाइटी है वो एक लार्जर सोशल स्ट्रक्चर का एक छोटा सा पार्ट है। तो वो कैसे इफेक्ट करता है आपके सोसाइटी को, जो जो पूरे लार्जर जो सोशल स्ट्रक्चर उसमें जो डिस्कोर्स चलते हैं, ओपिनियन चलते हैं, वैल्यू होते हैं, अथॉरिटेटिव एलोकेशन जो ईस्टर्न कहते हैं, वो कैसे उस छोटे समाज को इफेक्ट करता है, वो छोटा समाज कैसे इंडिविजुअल से जुड़ता है, ये सारी चीजों पे उन्होंने जो है सोशियोलॉजिकल इमेजिनेशन में चर्चा की थी। सी राइट मिल। प्लेटो टुडे जो है वो क्रॉसमैन ने लिखा है। यहाँ पे मैंने आपको अपनी ही गाइड से कॉपी पेस्ट दे दिया है। जो बुक जो फेमस लिखे गए हैं प्लेटो पे, उसमें एक तो है the open society and its enemy Karl Popper का, जिसमें कि वो प्लेटो, हेगल और मार्क्स इन सबको जो है वो दुश्मन बताते हैं ओपन सोसाइटी के। इस प्लेटो टुडे जो है क्रॉसमैन ने लिखा, ये भी एक क्रिटिक हैं। प्लेटोनिक लीजेंड जो है फीटे ने लिखा, ये भी क्रिटिक हैं। लेकिन दो जो हैं नेटलसिप एंड टेलर, ये दोनों प्रेज करते हैं lecture on Republic on Plato and man his work. तो ये सब देख लीजिए कि किन्होंने प्रेज करते लिखा है, किन्होंने क्रिटिक में लिखा है, ये सब एडिशनल इंफॉर्मेशन ले लीजिए। Identify from below the mean. Mean क्या था? जो रिच क्लास होगा वो एक एक्सट्रीम है, पुअर क्लास जो मिडिल क्लास है वो हमारा सोशल में मीन है। गोल्डन मीन का प्रिंसिपल याद कीजिए, एरिस्टोटल के बुक निकोमेकियन इथिक्स में ये लिखा गया था और मिडिल क्लास को इसलिए उन्होंने रूल करने लायक बताया था क्योंकि ये मीन है। मैकियावेलीज, अब ये क्वेश्चन अनदर क्वेश्चन है जो कि बड़ा मतलब जनरल है। Machiavelli's confidence in the capacity of the people to further by public good can best be interpreted as a part of the broader effort to, मतलब ये कहते हैं कि मैकियावेली ने, आपको याद होगा, उन्होंने कहा था कि जो लोग हैं उनकी आवाज गॉड की आवाज है, वॉक्स पॉपुली पोपुली एंड उन्होंने कहा था कि लोग मिल करके जो है, बहुत लोग मिल करके बहुत विजडम की बातें कर सकते हैं और वो एक राजा जो एक इंडिविजुअल से ज्यादा बुद्धिमान हो सकते हैं। तो उनका जो लोगों पे बहुत ज्यादा विश्वास था उस वो कहां से निकल रहा था, ये क्वेश्चन पूछता है। तो remove barriers in mass participation in early modern government, ये भी हो सकता है। Adopt classical republican thought to historical circumstances, ये भी हो सकता है। Purge early modern European society of feudal influence, ये भी हो सकता है। ये नहीं हो सकता है। Ecclesiastical, ecclesiastic, sorry I am not able to pronounce, ecclesiastical authorities, मतलब ये चर्च की अथॉरिटीज होती है। तो ये इसको तो ये नहीं, ये तो गलत है, लेकिन इन तीनों में कोई भी हो सकता है। और मैं, मुझे यदि टिक मारना होता है स्टूडेंट और निगेटिव मार्किंग नहीं होती तो मैं क्लासिकल रिपब्लिकन जो आइडिया उनके थे उसको हिस्टोरिकल सर्कमस्टांसेस में टिक मारता, क्योंकि ये रिपब्लिकनिज्म का उनका आइडिया है, लेकिन I don't know, सो इसको मैंने क्वेश्चन मार्क किया। ये सब वेग क्वेश्चन है, बहुत वेग।
Fill in the blanks. What characterizes Machiavelli is neither logic nor learning but common sense. बस मैकियावेली कॉमन सेंस है, जो हम लोग जानते हैं अपने जीवन में हर व्यक्ति वही चीज फील करता है जीवन के लास्ट में जो मैकियावेली ने कहा है। ह्यूमन का नेचर हो चाहे रिलेशन हो, सबकी जो यथार्थ है उसको वही नजर आता है। शुरू भले लोग फिल्मी से करें, फिल्मजी इमेजिनेशन से करें कि बहुत अच्छा होता है रिलेशन, प्यार होता है, मोहब्बत होती है, कुछ नहीं होता, स्वार्थ नहीं होता, आदमी अच्छा होता है, लेकिन जब अंत में आप जब लाइफ के पहुंचते हो तो आपको जो कॉमन सेंसिकल जो फीलिंग आती है वो वही आती है लगभग जो मैकियावेली ने कहा है, common sense. Whom did Machiavelli blame for moral degradation of Italy? ये बहुत ही घिसा पिटा कॉमन क्वेश्चन है। चर्च, इटली के चर्च आपको पता होगा यदि आप तक आपने काफी क्वेश्चन प्रैक्टिस किए होंगे। Name the first modern writer who was critical of private property. Of course Rousseau, जिनका कहना था कि प्राइवेट प्रॉपर्टी ही वो इविल है जिसने कि हर तरह का इनइक्वलिटी समाज में और अन्याय पैदा किया है। Private property, private property, private property, इसको आप ऐसे कह सकते हो जो अभी इंडियन फिल्म में गाना बजा था, ना बाप बड़ा ना भैया, सबसे बड़ा रुपैया। तो ये जो लाइन है वो भी यही कहता है कि सारे जो इविल का जो जड़ है ना, दुष्टता की जड़ जो है वो पैसा है, प्राइवेट प्रॉपर्टी है। उसी में जो है परिवार में कलह होती है, भाई भाई में कलह होती है, समाज में कलह होती है, राज्य और जो उसके कानून रूसो कहते हैं सब इसलिए बनाई जाती है कि प्राइवेट प्रॉपर्टी जिन्होंने एक्वायर कर लिया उसको कैसे बचाया जाए उन लोगों से जो एक्वायर नहीं कर पाए हैं। तो उसी के बेसिस पे समाज और राज्य की निर्माण होती है और रूल होता है। Rule is to protect those who have property. Property वाले ही रूल करते हैं, लाइक that. इस तरह की बातें जो हैं बहुत लोग करते हैं, उसमें रूसो सबसे प्रमुख है। Examine the two propositions identify from below who advocated them. The basis of society is set of tacit agreement. जैसे ही टैसिट कॉन्सेंट की बात आए आपको लॉक याद आना चाहिए, लेकिन यहां लॉक है नहीं। The, the agreed upon principle must not be dependent on one's place in society. अब यहां रॉल आपको नजर आने लग, आने लगेंगे, वेल ऑफ इग्नोरेंस। तो इसका मतलब है कि ये अपने सोशल कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहे हैं थ्योरी ऑफ जस्टिस में, तो रॉल, रॉल इज बेस्ट जो इन, इस बेसिस पे, क्योंकि लोगों को कुछ पता नहीं कि उनका प्लेस क्या है सोसाइटी में। Identify from below which one is not related to Nozick. तो नॉजिक जो है इन्होंने, अब ये क्वेश्चन थोड़ा सा uh, uh, है, टेढ़ा क्वेश्चन है। यहाँ पे एक वर्ड है इंडोमेंट सेंसिटिव। नॉजिक्स थ्योरी जो थ्योरी ऑफ जस्टिस है, इंडोमेंट, इसको चलिए अभी गोल घेरा मारे। Nozick's thinking was based on Lockean concept of property. ये भी बड़ा डिफिकल्ट है क्योंकि इन्होंने लॉकियन कॉन्सेप्ट ऑफ प्रॉपर्टी को मजाक बनाया था, उनका लेबर थ्योरी ऑफ प्रॉपर्टी को। तो ये दो जो है डिफिकल्ट है। Nozick had a libertarian approach to justice, according to Nozick an minimalist state जो नाइट वॉचमैन स्टेट होना चाहिए। अब इन दो में एक ही सही होगा, जबकि नेट पे जो मैंने थोड़ा पढ़ा और एक बहुत अच्छा टर्म मिलता है आपको, इंडोमेंट सेंसिटिव। इंडोमेंट मतलब होता है एक तरह गिफ्ट जो आपको मिलता है, तो जो आपको टैलेंट मिलता, मिलता है नेचुरल, आपकी हाइट, आपका बाल का डिजाइन, कलर, आपका गर्थ, ये सब सब आपको गॉड गिफ्टेड है। अब आपका सोशल बैकग्राउंड भी गॉड गिफ्टेड है कि आप किसी राजा घर में पैदा हुए या प्रॉपर्टी वाले या गरीब आदमी के हैं। तो ये इन इस तरह के यदि आपका बैकग्राउंड इनइक्वलिटी को सेंसिटिव माना जाए तो वो जो थ्योरी होगा वो इंडोमेंट सेंसिटिव है। जैसे कि रॉल का है कि यदि आपने गलती से आप में ये सब टैलेंट नहीं है तब भी हम आपको डिफरेंस प्रिंसिपल के तहत हेल्प करेंगे। लेकिन नॉजिक का ऐसा कुछ नहीं था, उनका इंटाइटलमेंट थ्योरी था, जिसने जो संपत्ति एक्वायर किया, ट्रांसफर किया, तो यदि वो जस्ट है, एक्विजिशन ट्रांसफर तो सब जस्ट है, तो इसलिए नॉजिक का ये नहीं हो सकता है। लेकिन ये भी मेरे हिसाब से नहीं होता कि लॉकियन कॉन्सेप्ट ऑफ प्रॉपर्टी पे है, लेकिन चलिए इन दोनों में एक माना जाए तो मैं इसको ठीक करूंगा, क्योंकि कहीं ना कहीं तो right to life, liberty, property इस पे तो बेस है ही इनका। तो चलिए ये, ये बेसिकली यहां से एक और क्वेश्चन निकलता है कि डॉर्किन का इक्वलिटी ऑफ रिसोर्स जो है वो एम्बिशन सेंसिटिव था, वो इंडोमेंट सेंसिटिव नहीं था। एम्बिशन सेंसिटिव मतलब कि मतलब वो सेंसिटिव इस बात पे था कि आदमी को एक इक्वल जो है एम्बिशन लाइफ में होना चाहिए, उसके लिए रिसोर्स इक्वल होना चाहिए, फिर वो लाइफ में जो डिसीजन लेता है गलत लेगा तो वो नीचे जाएगा, थोड़ी बहुत मार्केट बेस्ड इंश्योरेंस है उसको हम रक्षा कर सकते हैं। तो इसको रट लीजिए कि डॉर्किन का equality of resource ambition sensitive है, इंडोमेंट सेंसिटिव नहीं। ये भी रट लीजिए कि रॉल का जो थ्योरी है वो इंडोमेंट सेंसिटिव है। ये सबको इस क्वेश्चन से निकाल लीजिए। Whose social evolution theory influenced Marx to learn about society, economy and contemporary Europe? Of course, Hegel. Hegel का जो social evolution या ideas का evolution, dialectical, historical dialecticism जो था, वो उसको उन्होंने historical materialism में convert किया। हॉब्सेनियन सोशल कॉन्ट्रैक्ट जो है वो डिजायर फॉर पीस पे बेस्ड है। सब परेशान थे, war of all against all, बस पीस मिल जाए तो हमारा जो सॉवरेन है उसकी सब बातें हम सह लेंगे। कौटिल्याज अर्थशास्त्र जो था किस आइडिया पे बेस्ड था? ये नहीं था कि right is might, social contract भी पूरी तरह नहीं था, डिविनिटी भी नहीं थी। ये उल्टा लिखा हुआ है, king's welfare helps in the welfare of, no, उसमें ये था कि जो प्रजा का सुख है वही राजा का सुख है, मतलब किंग का वेलफेयर लाई करता है वेलफेयर ऑफ द सब्जेक्ट में। थोड़ा इसको चेंज कर दीजिएगा तो शायद ये सही हो जाएगा, थोड़ा गलती हो गई इनसे लिखने में मेरे अनुसार से। Which one of the below was not Ram Mohan Roy contribution? देखिए अमित सभा उन्होंने बनाया था, सही है। He was champion of women's liberty rights, ठीक है। He was against state intervention, इसको अभी छोड़ दिए कि स्टेट इंटरवेंशन वो चाहते थे कि नहीं प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करने में। He raised voice against idolatry, ये भी सही है, वो आइडल वर्शिप के अगेंस्ट थे। तो एक ही बचता है, इसको टिक मार लीजिए, इसको पढ़ भी लीजिएगा। इसका मतलब था कि वो स्टेट से आशा करते थे कि वो प्राइवेट प्रॉपर्टी को प्रोटेक्ट करेगा। Who below was called father of Indian unrest by British authority? Of course ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ये सब DUT में पूछा जा सकता है।
बाल गंगाधर तिलक। यहीं पे समझिए कि मोस्ट डेंजरस मैन ब्रिटिश ने, शायद लॉर्ड मिंटो ने कहा था, वो उन्होंने श्री अरबिंदो को घोषित कर दिया था। ये भी क्वेश्चन याद कर लीजिए। लाइफ डिवाइन वही अरबिंदो ने लिखा था, most dangerous person. Who below believe that an ounce of practice is much better than tons of theory. मतलब थ्योरी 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 से अच्छा है कुछ हाथ से काम कर लो, कुछ सीख लो। तो ये जो ब्रेड लेबर या मैनुअल लेबर या हाथ से काम करने की महत्ता को गांधी जी ने समझा था। इंस्टीड ऑफ पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ, आपने पढ़ा ना, पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ, पंडित भया ना कोई, ढाई आखर प्रेम का, प्रेम का मतलब कि प्रैक्टिस। अब यहाँ पे अलग भी आप जा सकते हैं कि ढाई आखर प्रेम का बहुत तरह से व्याख्या किया था, लेकिन उसका एक सेंस ये भी है कि मतलब आपने यदि सौहार्द सीखा, आपने यदि जीना सीखा, आपने लाइफ का प्रैक्टिस सीखा, तो वो बेटर है पोथी पढ़ पढ़ पढ़ने पढ़ने से। Whose writing inspired B R Ambedkar? तो ये बहुत ही एक कठिन क्वेश्चन बन सकता है, क्योंकि इन पे जो, चलिए ये क्वेश्चन तो सही है, बर्ट्रेंड रसल का बहुत इंपैक्ट था इनके राइटिंग पे, लेकिन दो और व्यक्ति को जान लीजिए जिन्होंने अंबेडकर को इंस्पायर किया। एक जॉन डीवी जिन्होंने जिनसे उन्होंने प्रैग्मेटिज्म सीखा, और एक जॉर्ज ग्रॉटे जिनसे उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशनल मॉरलिटी सीखा। तो इन दोनों को याद कर लीजिए। अब यहाँ पे देखिए थिंकर जो है और उसको मिलाना है, रॉन्ग हमको जानना है। गोखले, अब ये अगेन वेग है क्योंकि सभी सही मुझे लगते हैं। इंक्रीमेंटल रिफॉर्म भी गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले जो पॉलिटिकल गुरु माने जाते हैं गांधी के, उससे आता है। और बिंदो को इंटीग्रल ह्यूमनिज्म या इनलाइटेंड ह्यूमनिज्म भी कह सकते हैं। I don't know यदि इसको इन्होंने गलत साबित किया। अंबेडकर सोशल डेमोक्रेसी के समर्थक थे, विवेकानंद राजयोगा नाम की बुक भी लिखी थी। तो आप I don't know, maybe शायद इसको इन्होंने इंटीग्रल ह्यूमनिज्म के नाम पे कुछ कहा होगा, तो चेक कर लीजिए, मैंने क्वेश्चन मार्क कर दिया। गीत रहस्य जो है ये कोई कंफ्यूजन नहीं है, तिलक जी ने लिखा है। इस पे याद रखिएगा कि गीता पे जो है अरबिंदो ने बुक लिखा है, शायद गीता नाम से लिखा है या भागवत गीता, और इसी नाम से जो है इवन एनी बेसेंट ने भी बुक लिखा है कुछ भागवत गीता पे। Which Satyagraha movement was first one led by Gandhi in India? Of course Champaran 1917 में, बिहार के चंपारण में। Name the author of Ranade Gandhi and Jinnah. ये ये जो है अंबेडकर ने ये बुक लिखा है, बड़ा छुपा हुआ है लेकिन Ranade Gandhi and Jinnah. Public administration किस चीज का स्टडी है, आप सबको पढ़ लीजिएगा तो ये मतलब और कुछ बनता नहीं है। मतलब ये भी बहुत अजीब सी है कि management of law and order, control of trade commerce, तो ये सब सही भी है थोड़ा बहुत ये, लेकिन पब्लिक पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन शायद लाइफ लाइन है पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन का, इसलिए सबसे ज्यादा यही होगा शायद। ये भी क्वेश्चन मार्क है। Which one of the following is not the correct source of public new public management? ये अच्छा क्वेश्चन है, कहां से ये निकलता है? न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन छोड़ के सब यहाँ पे सही है। पब्लिक चॉइस थ्योरी से निकलता है, मैनेजरियलिज्म से निकलता है, शिकागो स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में मिल्टन फ्रेडमैन, नॉजिक, इन सबको आप रख सकते हैं और, और कई को रख सकते हैं। मैं नाम यहाँ बोल रहा हूँ कि मिल्टन फ्रेडमैन तो सबसे ज्यादा थे, हयाक को भी शायद आप रख सकते हैं, जिसमें कि ये लोग नियो लिबरलिज्म के समर्थक थे और उसी से जो है न्यू पब्लिक मैनेजमेंट आई है। एनपीएस तो ये बहुत ही अलग थी। पब्लिक चॉइस थ्योरी आपको आई होप कि आपको याद होगा, विंस्टन ऑनस्ट्रेम भी याद होंगे। पब्लिक चॉइस थ्योरी ये कहता है कि हर व्यक्ति जो है वो रैशनलिस्ट, रैशनलिस्ट होता है, अपना यूटिलिटी या अपना इंटरेस्ट मैक्सिमाइजर होता है, लेकिन जब वो किसी इंस्टीट्यूशन में बैठ करके पब्लिक पॉलिसी बनाता है, मतलब कलेक्टिव डिसीजन लेता है, तो वो इंस्टीट्यूशन के रूल रेगुलेशन से भी बंधा होता है और इस तरह से, और वो दूसरे के बिहेवियर के बारे में भी सोचता है कि हम ऐसा करेंगे दूसरा क्या करेगा। इन सब के चलते जब सब लोग मिलकर कलेक्टिव डिसीजन लेते हैं तो वो डिसीजन एक तरह से पब्लिक के भले के लिए ही हो जाती है, जबकि सब अपने अपने बारे में ही सोच रहे होते हैं। तो लेकिन इंस्टीट्यूशनल डिजाइन ऐसा होता है और इंस्टीट्यूशन के नॉर्म ऐसे होते हैं कि डिसीजन जो है पब्लिक के भले के लिए हो सकती है। इसीलिए पब्लिक चॉइस थ्योरी ये कहता है कि सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप इंस्टीट्यूशन को इंडिपेंडेंट ऑटोनोमस रखें और उसके रूल या डिजाइन इस तरह से रखें कि स्वार्थी व्यक्ति भी मिलकर जब डिसीजन ले तो समाज के भले के लिए डिसीजन ले। The concept of politics administration dichotomy किसने दिया था? ये भी क्वेश्चन गलत है क्योंकि इन्होंने भी दिया, इन्होंने भी दिया। सबसे पहले वुड्रो विल्सन ने दिया, इसलिए आप इसको ठीक मार सकते हैं, जो father of public administration, study of father of public administration कहे जा सकते हैं। Which of the following is the basis of influence of informal organisation? अब यहाँ पे इन, इन्होंने ऑफिशियल आंसर दिया है पर्सन। I don't know क्या कहना चाहते हैं ये। इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन देखिए क्या होता है, जो फॉर्मल नहीं है, जो फॉर्मल हिरार्की, कोई जो है ऊपर है कोई नीचे है, इस पे बेस्ड नहीं है। Formal rule regulation, formal communication, ये जो कमांड चेन करते हैं उस पर बेस्ड, जो लोग कैंटीन में मिलते हैं, लॉबी में मिलते हैं, पार्टी में मिलते हैं, एक इनफॉर्मल एक ऑर्गेनाइजेशन, ऑर्गेनाइजेशन हमेशा बनता है। कुछ लोग आपस में बात करके प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं इनफॉर्मली, तो उसमें जो है वो किस बेसिस पे इन्फ्लुएंस होता है, तो I don't know, मुझे लगता है क्लोजनेस विद हायर पीपल, जो आप, आप जिसको बोलते हैं ना, अभी किसी ने आरोप लगा दिया जैसे गुलाम नबी आजाद ने कि राहुल गांधी के जो गेट कीपर होते हैं और जो बॉडी गार्ड होते हैं वो लोग डिसीजन लेते हैं, वो सब इनफॉर्मल अथॉरिटी है क्योंकि उनका क्लोजनेस हायर पीपल से, मैं अगेन कह रहा हूं एक आरोप मान लीजिए, मैं ये नहीं कह रहा हूं, तो वो जो है क्लोजनेस हायर पीपल से हो कि कोई प्राइम मिनिस्टर को बहुत क्लोज जानता है, इवन उसका यदि प्यून है तो वो उसकी अथॉरिटी हो जाती है। ये सब इनफॉर्मल है, ये सब इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन है, तो उस टाइप का हो सकता है, लेकिन यहाँ इन्होंने पर्सन दिया है, मैं क्वेश्चन मार्क कर रहा हूं। Identify from below the pioneer of new public administration, यहां भी गलत है क्योंकि वॉल्डो भी है, मैरिनी भी, आपको पता है कि फ्रैंक मैरिनी जो ने जो लिखा था न्यू पर्सपेक्टिव मिनोब्रुक कॉन्फ्रेंस करके, तो वो बुक एक सेमिनल बुक है 1971 की न्यू पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पे, लेकिन यहाँ ड्वाइट वाल्डो होगा। तो ये इस तरह के कंफ्यूजिंग क्वेश्चन उन्होंने पूछा है, गलत किया है। Who advocated the idea the new public service serving rather than steering, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं है, आप लोगों ने DUET के सिलेबस में पढ़ा होगा, डेनहार्ट, डेनहार्ट दंपति ने ये कहा था new public service. Who said hierarchy is the link pin that locks the form? अब इसका मीनिंग भी समझ लीजिएगा, बहुत हिरार्की ही तो वो मतलब एक, एक धागा है ना जो पिरोती है ऑर्गेनाइजेशन को एक सूत्र में एक तरह समझिए, तो ये हेनरी फेयोल ने ये कहा है, उनके 14 पॉइंट प्रिंसिपल आपको याद होना चाहिए। Bureaucracy is a form of of course social organisation, किसने लिखा था ब्यूरोक्रेसी, किसने दिया था? वेबर ने, और वो क्या थे? सोशियोलॉजिस्ट थे। तो bureaucracy is a social organisation, political community private organisation नहीं है, social organisation.
Who authored the functions of executive, ये भी अब बहुत पॉपुलर क्वेश्चन बन गया है चेस्टर बर्नार्ड का, तो जान लीजिए, वैसे आप लोग के सिलेबस में नहीं है। इसी से इनका जीओआई भी जान लीजिए, जोन ऑफ इनडिफरेंस, ये भी पूछा जाता है, और इसी से रिलेटेड है JOA, जोन ऑफ एक्सेप्टेंस, जो हर्बर्ट साइमन ने दिया था। Which one of the following is not a method of coordination, again इस टाइप का ये क्वेश्चन एकदम ही बेकार क्वेश्चन है। मेथड ऑफ कोऑर्डिनेशन सभी हो सकते हैं, नॉट ये कह रहे हैं, तो प्लानिंग है, स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ प्रोसीजर भी हो सकता है, इंस्पेक्शन भी होता है। चलिए मैं सेंट्रलाइज हाउस कीपिंग को निकालूंगा, ये इसका कोई नाता इसे नहीं। प्लान मतलब कि कोऑर्डिनेशन इन सब मेथड्स तो किया जाता है, लेकिन सेंट्रलाइज हाउस कीपिंग से क्या। Who said budgeting is draft, अब ये पढ़ लीजिएगा, इसको मैंने बिल्कुल रिसर्च नहीं किया। बजट के बारे में इस टाइप के सेंटेंस कौन याद कर सकता है, किसने कहा है, इस स्टूडेंट ने वाल्डेवस्की किया है, आप, आप, आप रिसर्च कर लीजिए, मेरे तरफ से कर लीजिए research. The Royal Commission on Decentralisation was headed by, तो ये क्वेश्चन जो है एक तरह से इनका गलत है, क्योंकि मैंने बार बार इसको नेट पे देखा, हर जगह मिलता है। Royal Commission upon Decentralisation in India 1907 में सर हेनरी विलियम प्राइमरोज इसके जो है चेयरपर्सन थे, इसमें कहीं मिलता नहीं है, तो I don't know. ये सब जो है बहुत ही एक सीरीज ऑफ रॉन्ग क्वेश्चन उन्होंने बीच में पूछा है, बाद में क्वेश्चन इसके अच्छे हुए हैं। Who among the following has coined the term representative bureaucracy, ये क्वेश्चन अच्छा है इस मायने में है। चलिए ये तो बहुत ही रट, रटने वाली है कि डोनाल्ड किंग्सले ने, चलिए माना जाता है कि इसको कॉइन किया है। वैसे इसमें एक और ऑथर का बहुत नाम आता है, वो सैमुअल क्रिस्लोव, जिन्होंने इसको डिफाइन किया था कि रिप्रेजेंटेटिव ब्यूरोक्रेसी होती क्या है। यहाँ मैंने लिख भी दिया है। बेसिकली रिप्रेजेंटेटिव ब्यूरोक्रेसी क्या है कि ब्यूरोक्रेसी में भी पॉलिटिक्स की तरह प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन हर सेगमेंट ऑफ पॉपुलेशन का होना चाहिए। उसमें दलित होने चाहिए, आदिवासी होने चाहिए, मुस्लिम होने चाहिए, क्रिश्चियन होने चाहिए, इंडिया में मैं कह रहा हूँ हिंदू होने चाहिए, मतलब हर सेगमेंट हर रीजन के लोग उसमें हो, जिससे कि उनको वॉइस मिले। मतलब ट्राइबल को फील हो कि हमारे लोग भी कलेक्टर हैं, हमारे लोग भी जो हैं प्रधानमंत्री हैं, राष्ट्रपति हैं या मंत्री हैं या बड़े बड़े ओहदे पे हैं। ब्यूरोक्रेट्स में प्रधानमंत्री राष्ट्रपति ब्यूरोक्रेट नहीं होते हैं, लेकिन ब्यूरोक्रेट्स में मतलब चीफ सेक्रेटरी हैं लाइक that. तो रिप्रेजेंटेटिव ब्यूरोक्रेसी भी वॉइस देता है मार्जिनलाइज सेक्शन को, हर सेक्शन का रिप्रेजेंटेशन होना चाहिए। ये जो है डोनाल्ड किंग्सले, आप जा सकते हैं इसके साथ में। Interview is a process of social interaction, who said it, और ये कहा गुडे एंड हैट। और कितना डिफिकल्ट है ये, ये सब अरबिट क्वेश्चन है सीधा, और मैं पहली बार देख भी रहा हूं तो इसको मैं ये भी नहीं कहूंगा कि रिपीट किया गया है। मैनेजमेंट बाय ऑब्जेक्टिव बहुत ही फेमस है, एमबीओ, मतलब कि पहले ऑब्जेक्टिव तय कीजिए, उसके थ्रू आप मैनेजमेंट का प्रिंसिपल बनाइए ऑर्गेनाइजेशन में। ये कहने वाले जो है पीटर ड्रकर थे, जो मैनेजमेंट गुरु कहलाते हैं मॉडर्न जमाने में। फ्रेडरिक्स ने जो साला मॉडल, बाजार, कैंटीन ये सब दिया था, वो प्रिज्मेटिक सोसाइटी का दिया था। आपको याद है प्रिज्मेटिक सोसाइटी कौन सोसाइटी होती है?
जो कि वो सोसाइटी है जो कि ना तो फ्यूज सोसाइटी है ना कि रिफ्रैक्टेड सोसाइटी है, मतलब ना तो वो प्रिमिटिव सोसाइटी है ट्राइबल सोसाइटी, ना ही वो वेस्टर्न जैसी जो है मॉडर्न हो गई है। इंडिया, थाईलैंड, फिलीपींस, मलेशिया, उन सब की सोसाइटी जो अब जो उसके बीच में पड़ी हुई है। तो उन्होंने फिजिक्स से लिया था कि एक लाइट जाती है, ये अभी फ्यूज्ड है, प्रिज्म में गुजरती है और साथ में बदल जाती है। तो जब ये बदल जाती है तो डेवलप्ड सोसाइटी, जब तक वो फ्यूज्ड है ये ट्राइबल सोसाइटी, और जब ये बदलने की प्रक्रिया में प्रिज्मेटिक सोसाइटी इंडिया जैसा, तो वहां पे इन्होंने काम किया था डेवलपिंग नेशन जो प्रिज्मेटिक सोसाइटी कहते हैं। Which one of the following is not a feature of program decision suggested by Herbert Simon? Herbert Simon ने दो टाइप का डिसीजन कहा था। प्रोग्राम डिसीजन क्या होता है, जैसे कि एकदम रूटीन में आप करते हैं, हैबिट्स है, रूटीन्स हैं, इंटरनल चैनल ऑफ कम्युनिकेशन जो फॉर्मल है, लेकिन जजमेंट जब आप लेते हैं तो वो वहां पे आपका नॉन प्रोग्राम्ड हो जाता है। वहां कोई आपको ऐसा गाइड नहीं होता है कि इस बेसिस पे जजमेंट लो, निर्णय लेना बहुत डिफिकल्ट होता है। तो programmed and non programmed decision. Elton Mayo ने जो चार एक्सपेरिमेंट किया था उसको सजाना है कि पहले कौन बाद में कौन, तो आपको पता है सबसे पहले इल्यूमिनेशन किया था, तो थर्ड सबसे पहले होगा, और एक ही ऑप्शन थर्ड है तो बाकी को आप मिला लीजिए। सबसे बाद में बैंक वायरिंग एक्सपेरिमेंट किया था उन्होंने, कहाँ किया था ये अभी पूछ दिया था। हॉथरेनियन प्लांट जो कि वेस्टर्न इलेक्ट्रिक कंपनी जो AT&T की सब्सिडरी थी शिकागो के पास में, यूएसए में, ध्यान रखिएगा वहां यूके दे दिया गया था, आप लोग बहुत लोग गड़बड़ा गए थे सीयूईटी पीजी में। टेलर का ये बहुत लंबा चौड़ा एक वक्तव्य दिया है। बेसिकली एक काम को करने का छोटा छोटा बड़ा से बड़ा कोई भी मैनुअल जॉब हो उसका करने का एक बेस्ट तरीका होता है, one best way to do a job, इसको बोलते हैं साइंस not thumb, मतलब वन बेस्ट वे। तो यही है, आप इसको पढ़ लीजिएगा। Who is known as the father of international politics, Morgenthau कहा जाता है। ये फादर मदर ये मैं पसंद करता नहीं हूं क्योंकि ये बहुत कंफ्यूजिंग था। मेरे बड़े वैसे एक स्टूडेंट ने मुझे पूछा कि सर मॉर्गेंथाउ को जो है फादर ऑफ रियलिज्म कहा जाता है, क्लासिकल रियलिज्म, लेकिन कहीं पे लिखा हुआ है कि थ्यूसिडाइडस जो है वो फादर हैं, कौन फादर हैं, इस तरह का ये ये मोस्ट एब्सर्ड वे है क्वेश्चन पूछने का और स्टूडेंट को कंफ्यूज करने का। तो मेरा ये कहना है यदि इस टाइप का हो तो आप ये याद रखिए कि थ्यूसिडाइडस जो है एंशिएंट काल में उन्होंने क्लासिकल रियलिज्म पे पेलोपोनेसियन वॉर लिखा, बहुत बड़े प्रोपोनेंट थे, और मॉडर्न काल में जो है क्लासिकल रियलिज्म के सबसे बड़े प्रोपोनेंट जो पॉलिटिक्स ऑफ नेशन लिखा मॉर्गेंथाउ है। इतना यदि आप जानते हैं तो आपको कंफ्यूजन नहीं होगा, आप कर लेंगे। ऐसा कोई क्वेश्चन नहीं आएगा जहां लिखा होगा कि who is the father of classical realism और उसमें मॉर्गेंथाउ भी होगा और थ्यूसिडाइडस, ऐसा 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 मिसचीफ नहीं किया जाएगा। Who authored General and Industrial Management, आपको पता है हेनरी फॉयल 1916 में, इसी में इन्होंने 14 पॉइंट प्रिंसिपल दिया था। Who authored the Anarchical Society, Hedley Bull, जो इंग्लिश स्कूल जिसको इंटरनेशनल सोसाइटी स्कूल कहते हैं उसके प्रणेता थे या मतलब मेन चीफ प्रोपोनेंट थे। In terms of theoretician theory identify wrong pair, Hans Morgenthau ने political realism, of course Kenneth Waltz neo liberalism, no neo realism, तो यही मिल गया आपको। तो स्नाइडर को याद कर लीजिए, decision making theory in IR इन्होंने दिया है, और Alexander When constructivism.
ह्यूगो ग्रोटियस जो है वो फ्रेंच नहीं थे, डच ज्यूरिस्ट थे। इनको फादर ऑफ इंटरनेशनल, आगे मैं भी यूज कर रहा हूं father, father of international law. Who is known as advocating smart power. जैसे ही आप स्मार्ट पावर देखें दो चीजें याद रखें, एक तो जोसेफ ने को याद रखें जिन्होंने कहा कि हार्ड पावर और सॉफ्ट पावर का जो जुडिशियस मिक्सचर जो है स्मार्ट पावर है। दूसरा जोसेफ ने को इसके लिए भी याद रखें कि इन्होंने रॉबर्ट कोहेन के साथ मिलकर के कॉम्प्लेक्स इंटरडिपेंडेंस का कॉन्सेप्ट दिया जो कि बेडरॉक थ्योरी बन गया किसका, नियो लिबरलिज्म का। ये क्वेश्चन कह रहा है कि 2021 में इंडिया को जो है आठवीं बार यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में टेम्पोररी मेंबरशिप मिली और एक महीने के लिए तो वो रोटेशन में जो है वो प्रेसिडेंट भी यूएनएससी का रहा। तो ये कितनी बार इसको इसको मिला के मिल चुका है, तो आठ बार, याद कर लीजिए इसको। इसी तरह ह्यूमन राइट काउंसिल यूएन का, उसमें भी इंडिया को अभी मेंबरशिप मिली है, कितनी बार वो भी देख लीजिएगा, तीन या चार बार उसमें भी मिल चुकी है। तो ये सब पूछा जाता है। Who is the below is not a member of BRICS, ये सब लड्डू क्वेश्चन है, ऐसा क्वेश्चन इसमें अचानक से गिर पड़ता है। China, South Africa, Russia, India ये तो है, ब्राजील, लेकिन बांग्लादेश इसमें नहीं है। फर्स्ट नैम समिट कहाँ हुआ था, सब क्वेश्चन अब आसान से आसान होते जा रहा है। 1961 बेलग्रेड में। आपको I hope कि आपको पांच जो फाउंडिंग मेंबर हैं वो याद हैं। एलटीबीटी के बारे में पूछा जाए, इसका नाम पीटीबीटी भी था, पार्शियल टेस्ट बैन ट्रीटी, जिसको कई बार मॉस्को ट्रीटी भी कहते हैं क्योंकि मॉस्को में हुआ था 1963 में। तो ये सारों चारों इंफॉर्मेशन आपको याद रखना चाहिए। इसको किसने साइन नहीं किया ये यहाँ पूछ रहा है। फ्रांस और चाइना ने इसको साइन नहीं किया था, तो ये मैंने मतलब यहाँ पे लिख दिया है, कुछ इसके बारे में जान लीजिए, ये ट्रीटी क्या थी और क्या इसका परिणाम हुआ। इंडिया इसको साइन किया था, ऑफकोर्स इंडिया सीटीबीटी साइन नहीं किया, comprehensive test ban treaty. GATT का जो लास्ट डायलॉग राउंड जो है वो कौन था और कब हुआ था, तो कब हुआ था ये तो नहीं पूछ रहे हैं, कौन था, ये उरुग्वे राउंड कहलाता है जो कि 1994 में खत्म हो गया। और इसी से जन्मा डब्ल्यूटीओ, जिसका जन्म होता है फर्स्ट जैन 1995 को। यहां पे जन्म होता है उरुग्वे राउंड में ही चर्चा हुई कि एक वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन बनाना चाहिए, इसलिए ये पूछा जाता है। यहां देखिए ऑथर ऑन their work, तो एलेक्स डे टॉकवेल जो है डेमोक्रेसी ऑफ अमेरिका, आप कैसे भूल सकते हैं, रॉबर्ट डहल की पॉलियार्ची नहीं भूल सकते हैं, लिपहार्ट, अब यहां पे आप दोनों में खूब कंफ्यूज करेंगे, तो the art of being govern जो है ये जेम्स सी स्कॉट ने लिखा है। अब ये तो बहुत ही डिफिकल्ट है तो इसलिए ये भी सही हो गया, सॉरी ये गलत हो गया, तो ये यदि गलत हो गया तो ये सही हो गई। तो इसको याद कर लीजिए कि लिफार्ट ने जो है पैटर्न ऑफ डेमोक्रेसी लिखा है और जेम्स सी स्कॉट ने art of not being govern लिखा है। जेम्स सी स्कॉट याद है इंफ्रा पॉलिटिक्स के लिए, उसी तरह की बात इन्होंने ये इसमें भी लिखा है, the art of not being governed में, साउथ ईस्ट एशिया के ही पॉलिटी पे लिखा है। Who was the first prime minister of Great Britain, जिसको कि वर्ल्ड का भी फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर कहा था, उसके पहले कोई प्राइम मिनिस्टर तो था नहीं, इंग्लैंड से ही ये संस्था निकली है, रॉबर्ट वॉलपोल। ये याद कर लीजिए, रख लीजिए। In the context of British political system कौन सा करेक्ट है, करेक्ट तो एक ही इसमें मिलेगा, कॉन्स्टिट्यूशनल सॉवरेनिटी नहीं है, पार्लियामेंट्री सॉवरेनिटी जैसे ही दिखे तो और आपको क्या खोजना है, यही सही है।
Which constitutional which constitution Switzerland is operational law, मतलब अभी वहां पे कौन सा कॉन्स्टिट्यूशन, वहां पे जो है कॉन्स्टिट्यूशन 1999 जो है जिसके बारे में मैंने यहाँ लिखा है वो यहाँ है। और यहाँ कैंटन को जरूर याद कीजिए, जैसे अपने यहाँ स्टेट बोलते हैं ना, उस तरह वहां पे 26 कैंटन है, कैंटन वहां के स्टेट है या प्रोविंस है। तो 99 का कॉन्स्टिट्यूशन। स्विट्जरलैंड को बहुत कारणों से आपको याद करना चाहिए। यहाँ फेडरल काउंसिल होता है जिसमें 7 मेंबर होते हैं, 4 साल का कार्यकाल होता है, वो मिल के वहां पे टॉप एग्जीक्यूटिव होते हैं। बड़ी अजीब सी है, ऐसा कोई कंट्री नहीं जहां पे कि 7 लोग मिल करके प्रेसिडेंट जैसा काम करते हैं रोटेशन में। इसके अलावा वो एकमात्र अभी मॉडर्न डेमोक्रेसी में है जहां पे कि एक तरह का डायरेक्ट डेमोक्रेसी होता है। आगे आप एक टर्म भी देखेंगे, ये टर्म है जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, लैंड्स जेमेंडी। अब इसको मैं तो प्रोनाउंस बिल्कुल गलत कर रहा हूँ, लैंड्स जेमेंडी स्विस सिस्टम में इसको डायरेक्ट डेमोक्रेसी कहते हैं। मैंने आगे एक फोटो भी दिया है, मतलब पब्लिक खड़े होते हैं और खुद डायरेक्ट जो है हाथ उठा के या वोट करके जो है अपना पब्लिक ऑफिस चुनते हैं, कौन उनको रूल करेगा, क्या लॉ बनेगा एंड ऑल, एकदम बिल्कुल डायरेक्ट डेमोक्रेसी। तो इसका आगे फोटो देखिएगा, अभी दिखाते हैं आपको। ये देखिए किस तरह से कैंटन में ऐसे, और ये क्यों संभव है क्यों पॉपुलेशन बहुत कम है। इंडिया में क्या ऐसा आप कर सकते हैं, तो एक यहाँ टाउन हॉल के बाहर सब जुड़ गए जुट गए और सीधा यहाँ पे पब्लिक एड्रेस सिस्टम से सब लोग हाथ उठा रहे होंगे और कर रहे होंगे। तो इसके बारे में पढ़ लीजिए, लैंड्स जेमिंडिन, ये पूछा जा सकता है आपको, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग काइंड ऑफ चूंकि सिस्टम है या इंस्टीट्यूशन है जो वर्ल्ड में बहुत यूनिक है, जो एंशियंट जमाने हम लोग कभी पढ़ते थे, लिच्छवी में होता था, एथेंस में होता था, वो अभी हो रहा है, इसलिए इसको पढ़ लीजिए। फिलाडेल्फिया कन्वेंशन को कभी भूलिएगा मत डियर स्टूडेंट। फिलाडेल्फिया कन्वेंशन जो है वो क्या था, यहाँ उसका मैंने टाइम भी दिया हुआ है। ये सब लोग फिलाडेल्फिया में जुटे थे अमेरिका में कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के लिए, और दुनिया का पहला जो है ये कॉन्स्टिट्यूशन बनाने की बात थी उस तरह का जो मॉडर्न कॉन्स्टिट्यूशन जो अमेरिका का बना। और ये इसमें गलत इन्होंने दिया है, 87 से ही 87 में, इसमें कहीं 83 नहीं मिला मुझे, मतलब मई से लेकर सितंबर तक लोग बैठे थे फिलाडेल्फिया कन्वेंशन में। यहाँ एक, एक बात ये भी याद कीजिएगा, किसी ने, अब मैं भूल रहा हूँ खुद ही मैंने इसको आपको बताया है, ग्रैनविल ऑस्टिन है या किसने, उन्होंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को कंपेयर किया था फिलाडेल्फिया कन्वेंशन से। ये क्वेश्चन एक क्यूरियस क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा मेरी तरफ से। Which amendment of the US constitution abolish slavery? तो स्लेवरी जो है, अब मुझे लगता है, अब मैं मेमोरी से बोल रहा हूँ, थर्टीन्थ जो है उन्होंने एबोलिश किया था, उसको चेक कर लीजिएगा। नाइनटीन्थ से याद रखिएगा कि उन्होंने वोटिंग राइट दिया है। तो ये सब जो है, ये जो अमेंडमेंट, जो बहुत मेजर अमेंडमेंट है यूएसए के, वो जरूर याद कीजिएगा। उसमें थर्टीन जो है शायद स्लेवरी को खत्म किया है। चाइनीज कॉन्स्टिट्यूशन 4 बार बना है, आपको मैंने पढ़ाया भी, 54, 75, 78 और 82 में, तो ये सही है, इसको भी रख लीजिए क्योंकि चाइना आपके है मतलब आपके इसमें सिलेबस में। इसमें जो Proper character of the Chinese state कैसा कहा सकता है? ये यूनिटरी है, लेकिन उसमें यहाँ पे तो केवल एस ए आर लिखा है, स्पेशल एडमिनिस्ट्रेटिव रीजन, उसमें और बहुत कुछ है, जैसे कि चार म्यूनिसिपैलिटी भी हैं, पाँच ऑटोनोमस रीजन हैं और दो जो हैं एस ए आर है, special administrative region. Special administrative region जो है हांगकांग मकाओ में, वहां पे वो one country two system follow करते हैं, ये भी बहुत बार पूछा जाता है। इसके अलावा जो फाइव ऑटोनोमस रीजन है उसमें जिंगजियांग फॉलो कर, भी फॉल करता है, जिसकी बाउंड्री लद्दाख से मिलती है और यहाँ पे उगहिर मुस्लिम रहते हैं, उगहिर मुस्लिम रहते हैं, जिसपे कि अत्याचार को लेके अभी जो है एक रिपोर्ट यूएन में प्रस्तुत हुई, उस पर डिबेट में जो वोटिंग हुई उसमें इंडिया ने एब्सटेन किया। ये सब जिंगजियांग से जुड़ा हुआ है। Which of the following approaches is advocated by Mark and Olson? Mark Olson दो कारणों से जाने जाते हैं। एक तो न्यू इंस्टीट्यूशनलिज्म 1984 में इन्होंने प्रतिपादित किया या प्रोपाउंड किया, और इसके अलावा इन्होंने garbage can model of public policy भी दिया, which is not related to Indian home rule movements. इसमें बहुत कुछ जान सकते हैं आप, एनी बेसेंट और तिलक दोनों अलग अलग इसको चलाते थे, एक मद्रास से दूसरे पुणे से, तो और इसका आयरिश होम रूल मूवमेंट से इसका नाता था। नौरोजी इससे बिल्कुल जुड़े हुए नहीं थे, और ये सब बिल्कुल सही है, पढ़ लीजिएगा, नौरोजी से जुड़े हुए नहीं थे। In the election of president कौन भाग लेता है, ये क्वेश्चन है। Elected member of Lok Sabha, elected member of Rajya Sabha और elected member of state assembly. लेकिन ये सही आंसर है क्योंकि इसमें कौन भाग नहीं लेते, तो members of state legislative council. अब यहीं पे जो है वाइस प्रेसिडेंट में कौन भाग लेते हैं, ऑल एमपी, बस ऐसे याद कीजिए, ऑल एमपी, कुछ नहीं, सारे इलेक्टेड सारे नॉमिनेटेड, केवल लेकिन एमपी not MLA. और ये दोनों क्वेश्चन अभी क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस साल जो है चुनाव हुआ है, तो डीयूईटी पूछ सकता है आपको वीपी और प्रेसिडेंट के इलेक्टोरल कॉलेज के बारे में, जान लीजिए। इसके बारे में जो आर्टिकल है वो भी जान लीजिए, मैंने कई बार आपको ये हिंट दिया है कि ये सब जानना चाहिए। Prospective overruling is a doctrine, ये किस कोर्ट मतलब केस में हुआ था? देखिए प्रोस्पेक्टिव डॉक्ट्राइन और प्रोस्पेक्टिव ओवररूलिंग क्या होता है कि जो हमने अभी जजमेंट दिया वो आगे से लागू होगा, पीछे जो हो चुका है इस पर लागू नहीं होगा। प्रोस्पेक्टिव मतलब आगे से, रेट्रोस्पेक्टिव मतलब पीछे से। यदि कोई जजमेंट हो कि रेट्रोस्पेक्टिव लागू होगा तो उनको डेट बताना पड़ेगा किस डेट से लागू होगा, तो उसके पिछले सारे जो डिसीजन हुए हैं वो भी कट हो जाएंगे। तो ये जो doctrine of prospective overruling SC ने जो है वो गोलकनाथ केस में दिया था, तो बस याद कर लीजिए। The origin of preamble जो है कहां से निकला था, ये बेसिकली ऑब्जेक्टिव रिजोल्यूशन जो 13 दिसंबर 1946 को नेहरू जी ने प्रस्तुत किया था। ये डेट पूछा जाता है, ये भी डेट पूछा जाता है 9 दिसंबर, कुछ ही दिन पहले। क्यों पूछा जाता है? क्योंकि इसी दिन जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली पहली बार बैठी थी। और लास्ट टाइम कब बैठी थी? 24 जनवरी 1950। ये सब सब तीनों डेट याद कर लीजिए। Indian constitution assembly started functioning, चलिए ये क्वेश्चन पूछ ही दिया 9 दिसंबर को, लास्ट जो है यहाँ भी याद कर लीजिए। आर्टिकल 21 ए जो है इससे आरटीई को जो है कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट मिला, ये एटी सिक्स्थ अमेंडमेंट था 2002 में।
इससे इलेवेंथ जो है फंडामेंटल ड्यूटी भी जोड़ी गई थी कि पेरेंट की ड्यूटी है अपने 6 से 14 उम्र के बच्चों को पढ़ने के लिए प्रेरित करें, काम में न लगा दें। आर्टिकल 263 जो है इंटर स्टेट काउंसिल से रिलेटेड, ये भी इस बार पोटेंशियल क्वेश्चन है क्योंकि अभी इसको प्राइम मिनिस्टर ने रिकंस्टिट्यूट किया है, इसलिए ये 263 और उससे रिलेटेड सभी आर्टिकल को पढ़ लीजिए, ये पूछा जा सकता है। In which year for the first time Lok Sabha was dissolve before end of the term. ये पहली बार इंदिरा गांधी के um, सलाह पे जो है प्रेसिडेंट ने किया था, जिसमें कि 1971 का इलेक्शन हुआ, इंदिरा गांधी ने पूरा लैंडस्लाइड विक्ट्री किया था। इसके पहले इलेक्शन 1967 में हुआ था, इसको भूचाल कहते हैं कांग्रेस के लिए। कांग्रेस सिस्टम पूरी तरह हिल गई थी, बहुत कम मेजोरिटी से ये सत्ता में वापस लौटी थी। तीन ही साल बाद इंदिरा गांधी ने इसको डिसॉल्व करवा दिया फर्स्ट टाइम। उसके बाद तो बहुत बार हुई। आइडेंटिफाई द रॉन्ग पेयर जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में, चलिए तो अभी यहाँ पे आगे आएगा। Which doctrine spell out that any law which is inconsistent with fundamental right is not invalid, इसको कहते हैं डॉक्ट्राइन ऑफ इक्लिप्स। और ये क्वेश्चन है बड़ा अच्छा, लेकिन है बहुत ही डिफिकल्ट, आपको पता नहीं हुआ लेकिन अभी जान लीजिए। डॉक्ट्राइन ऑफ इक्लिप्स जो है, अब यहाँ तो मैंने लिख दिया है पूरा, इसका मीनिंग ये होता है कि यदि मान लीजिए कॉन्स्टिट्यूशन के आर्टिकल 31 में, थर्टीन वन में, तेरह वन में लिखा हुआ बात कि मान लीजिए कोई कानून जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन बनने से पहले से थी इंडिया में, तो वो यदि फंडामेंटल राइट को कट करे तो क्या होगा। तो कोर्ट ने कहा, कॉन्स्टिट्यूशन हमारा कहता है कि वो उस लिमिट तक, उस पोर्शन केवल उसका जो फंडामेंटल राइट से कंट्राडिक्ट कर रहा है वो अभी जो है लागू नहीं होगा, लेकिन वो पूरा कानून जो है वॉइड नहीं होगा। बाद में यदि अमेंडमेंट करके फंडामेंटल राइट को ठीक कर दिया जाए, उससे कंफर्म कर दिया जाए, तो वो लॉ फिर से जिंदा हो जाएगा। इसको कहते हैं डॉक्ट्राइन ऑफ इक्लिप्स। दो तीन बार पढ़ लीजिए, मैं कह रहा हूं। Which committee was not associated with electoral reform? Tarkunde थे, दिनेश गोस्वामी थे, जीवन रेड्डी, एल के झा कमेटी नहीं थे। रॉन्ग पेयर देखिए इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो मैं कह रहा था, protection against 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 arrest and detention, ये आर्टिकल 22 है। इससे रिलेटेड जान लीजिए कि आर्टिकल 22 को नेसेसरी इविल भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें जिक्र है कि प्रिवेंटिव डिटेंशन किया जा सकता है। और प्रिवेंटिव डिटेंशन जो है उस समय जब से रॉलेट एक्ट आई थी, इसको जो है बड़ा ड्रैकोनियन माना जाता है कि बिना किसी ट्रायल के, बिना किसी और कोई प्रोसीजर के आपको गिरफ्तार कर लिया जाए, इस आशंका में कि आप कुछ कानून को तोड़ेंगे। तो लेकिन ये जरूरी भी है क्योंकि हमारा कंट्री बहुत सारे थ्रेट से गुजरता है, इसलिए इसको नेसेसरी इविल कहा जाता है। ज्वाइंट सेशन पार्लियामेंट का आर्टिकल 108 में है, तो यही वो है, नॉट मिल गया हमको। लेजिस्लेटिव पावर ऑफ प्रेसिडेंट जो कि ऑर्डिनेंस जिसे निकालते हैं आर्टिकल 123 है। अटॉर्नी जनरल आर्टिकल 76 में वर्णित है। एन एन वोरा कमेटी बनाई गई थी नेक्सस बिटवीन पॉलिटिशियन क्रिमिनल, ये 1993 में मुंबई बम ब्लास्ट के बाद शायद बनाई गई थी N N Vohra committee. Which is not a constituent constitutional authority, तो सीएजी है, आपको पता है आर्टिकल 148 में वर्णित है। एजी आर्टिकल 76 में, यूपीएससी आर्टिकल 315 से लेकर 323 में, यूपीएससी पीसी और पीएससी का जिक्र है।
सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन जो सीआईसी है ये आरटीआई के तहत बनी है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल अथॉरिटी नहीं है। मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में यदि आप खोजोगे सेंट्रल इंफॉर्मेशन कमीशन तो कहीं नहीं मिलेगा। Who was the chairman of state reorganisation commission, ये क्वेश्चन बड़ा अच्छा है क्योंकि अब पूछा जाने लगा है बार बार, तो याद कर लीजिए फजल अली इसके चेयरपर्सन थे, इसमें दो और मेंबर थे कुंजरू और पनिकर, याद कर लीजिए इसको। इसी के बेसिस पे चौदह स्टेट और छह यूटी जो है बने थे 1956 में। In which year the first, अब ये सब मैंने छोड़ दिया कि सब उड़ीसा का है, ये इसको छोड़ दिया, इसको छोड़ दिया, सब उड़ीसा का है। 243 तो आप रिसर्च कर लीजिए, उड़ीसा के जो मेरे स्टूडेंट हैं, सॉरी यदि आपको बुरा लग रहा हो कि सर ने रिसर्च नहीं किया, लेकिन ये सब इतना आसान है कि नेट पे जाकर कर लीजिए, उतना टाइम अभी देना सही नहीं होता। 243 जेडी जो है ये सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट का पार्ट है, याद रखिएगा, ये पूछा जाता है कि ये सेवेंटी थर्ड का नहीं है। इसमें जो है एक डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी की बात है, मैंने यहाँ पूरा दे दिया है, मतलब जो कि क्योंकि डिस्ट्रिक्ट लेवल पे ना म्यूनिसिपैलिटी भी काम करती है, म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन होती है, म्यूनिसिपैलिटी होती है, और वहां पे जिला परिषद भी होती है जो पंचायती राज का है, तो दोनों में समन्वय के लिए डिस्ट्रिक्ट लेवल पे एक कंबाइंड प्लान बनाने के लिए सेवेंटी फोर्थ अमेंडमेंट में आर्टिकल 243 जेडी में डिस्ट्रिक्ट प्लानिंग कमेटी का जिक्र है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा जाता है। ये सब भी उड़ीसा का, इसलिए मैंने छोड़ दिया है। Dear student, thanks for watching. और मैं बहुत तेजी से रश किया हूं क्योंकि मुझे पता है कि आपके पास भी समय की कमी है और मेरे पास भी, तो हम लोगों का पर्पस क्या था कि 60-70 क्वेश्चन जो बेहद अच्छे हैं उसको इससे निकाल लें और उससे रिलेटेड एडिशनल इंफॉर्मेशन दें। मैंने पूरी कोशिश की, यदि आपको वीडियो पसंद आया तो शेयर करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और इस तरीके से आप मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। यदि अभी तक आपने लास्ट मिनट प्रेप गाइड नहीं लिया है तो जरूर ले लीजिए, आपको बहुत हेल्प कर सकता है। ओके, मिलेंगे बहुत जल्द कुछ और आपको हेल्प करने का बिफोर सेवनटीन। बाय।